तो मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn Today. आइए जान लेते हैं अभी की latest update के बारे में। अभी की बड़ी खबर breakingnews के बारे में बात करेंगे। आपको मालूम होगा कि इस चैनल के माध्यम से जो भी जानकारी आपको दी जाती है पूर्णतः सही और सटीक होती है। उसी क्रम में आज की पांच बड़ी खबरों के बारे में बात करेंगे। आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, वीडियो को अंत तक देखिएगा। जो भी जानकारी दूंगा सौ फीसदी ऑथेंटिक होता है। आपको यह भी मालूम होगा आज तक जितनी भी जानकारी दी गई है इस चैनल के माध्यम से पूर्णतः सही और सटीक हुई है। कुछ जानकारी को अगर छोड़ दिया जाए उसमें मेरी गलती नहीं होती है, बताने वाले की गलती होती है। UP SI Cut Off क्या होगा तो हमने लिखा है चौंकाने वाला, क्यों होगा इस पर बात करेंगे। UPSSSC PET का नोटिस कब तक जारी होगा, नोटिफिकेशन कब तक आएगा, आवेदन कब शुरू होगा, इस पर बात करेंगे। गाड़ी में 200 से ज़्यादा का पेट्रोल आप नहीं भरा सकते हैं, इसमें सच्चाई क्या है, जो खबरें वायरल हो रही हैं इस पर बात करेंगे। बड़ी गाड़ी में 1000 से ज़्यादा के डीजल पर रोक लगा दी गई है, यह भी एक खबर वायरल हो रही है, इस पर बात करेंगे। आज कैसा रहेगा मौसम, इसके संबंध में जानकारी दूंगा। हवाएं चलेंगी, बारिश होगा, मौसम कैसा रहेगा इस पर बात करूंगा। पूरी जानकारी के वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। सबसे पहले आप वीडियो को लाइक शेयर कर दें। इसी प्रकार के ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें। सबसे पहले मैं गाड़ी में 200 वाले पेट्रोल की चर्चा पर बात करूंगा। देखिए 200 रुपये का पेट्रोल एक गाड़ी में आप भरा सकते हैं दिन भर में, कितनी सच्चाई इस पर। देखिए खबर जो आप लोग सुन रहे होंगे वायरल हो रही यही खबर है, एबीपी न्यूज़ की खबर है। त्रिपुरा में, त्रिपुरा एक राज्य है, त्रिपुरा में बाइक को 200, कार को सिर्फ 1000 रुपये का पेट्रोल डीजल मिलेगा, ऐसा आदेश जारी हुआ है। क्यों हुआ है इस पर आप सरकार से बात करिए, सरकार से पूछिए, ट्वीट करिए, जानकारी आपको मिल जाए। मंत्री विधायक से पूछिए ऐसा क्यों हुआ है। लेकिन वास्तविक यही है कि त्रिपुरा में बाइक को 200 रुपये और कार को सिर्फ 1000 रुपये का पेट्रोल डीजल मिलेगा, जो आदेश जारी हुआ है। क्या पेट्रोल डीजल की कमी आ गई है? आखिरकार ऐसा क्यों हो रहा है? क्या स्थिति गंभीर है? आखिरकार ऐसा क्यों हो रहा है? सभी राज्य में लागू होगा, आखिरकार ऐसा क्यों हो रहा है? सभी के जहन में सवाल है। सबसे पहले आपको सोचना होगा कि त्रिपुरा में किसकी सरकार है। तो कृपया कर कमेंट बॉक्स में बताएं कि त्रिपुरा में किसकी सरकार है। अगर ऐसा होता है सभी राज्यों में तो क्या होगा। अगली अपडेट है UP SI Cut Off को लेकर। UP SI Cut Off चौंकाने वाला होगा, ऐसा मैंने इसलिए लिखा है। आप लोग फिजिकल का रिजल्ट देख रहे होंगे, आप लोगों को मालूम होगा कि UP SI में क्या हुआ है। आपको यह भी मालूम होगा कि इसके लिए धरना प्रदर्शन भी हो रहा था।
और जो धरना करने वाले लोग थे उन्हें अरेस्ट भी किया गया। आखिरकार ऐसा क्यों किया जा रहा है? क्या परीक्षा पुनः होगी? तो मैं आपको बता दूं, सरकार परीक्षा पुनः कराने के विचार में नहीं है। सरकार परीक्षा पुनः कराने के विचार में नहीं है। फिर एक बार मैं स्पष्ट करना चाहता हूं, क्योंकि मेरा काम रहता है आप तक ऑथेंटिक जानकारी पहुंचे, आप सच्चाई से रूबरू हों, जो सच्चाई वही बता रहा हूं। लाख प्रयास कर लो, अगर सरकार को परीक्षा रद्द करना होता, निष्पक्षता से भर्ती करानी होती, भर्ती की जांच करानी होती, तो अब तक फिजिकल रुक गया होता, फिजिकल स्टार्ट नहीं होता, रिजल्ट नहीं आते। इसका मतलब है कि सरकार बातों को अनसुना कर रही है। जो एजेंसी थी परीक्षा कराने वाली, एक नंबर की भ्रष्ट एजेंसी थी, ऐसा प्रतियोगी छात्रों का कहना है। प्रतियोगी छात्र कह रहे हैं वही एजेंसी है जो चार साल पहले थी। यानी कि जो आप हैक वाली खबर पढ़ते हैं समाचार पत्रों में, जो आप सत्तावन लोग, अट्ठावन लोग, पचास लोग, बीस लोग, आठ लोग, सात लोग पकड़े प्रतिदिन जा रहे हैं, वह खबर सुनते हैं, उसमें पूर्णतः सच्चाई है, इसमें दो राय नहीं है कि वह बात गलत है। मैं आपको बता दूं, एक भी प्रतिशत सरकार की मंशा नहीं है कि परीक्षा रद्द हो, परीक्षा की जांच हो, निष्पक्षता से भर्ती हो। अगर निष्पक्षता से सरकार भर्ती कराना चाहती, युवाओं की बात मानती, और जिस तरह से लोग पकड़े जा रहे हैं, जिस तरह से सात मिनट में पेपर सॉल्व कर दिए जा रहे हैं, आठ मिनट में पेपर सॉल्व कर दिए जा रहे हैं, एक सेकंड में पेपर सॉल्व कर दिए जा रहे हैं। एक सेकंड मतलब क्या, माउस पर आपका हाथ है, क्लिक कर दिए, हो गया। इस तरह की स्थितियां देखने को मिली हैं। तो आप पूछते हो कटाप क्या जाएगा? अरे कटाप हो जाएगा जो आपने कभी सोचा नहीं, और आप बाद में कहोगे, देखिए नौ हज़ार से ऊपर पद है, उस पर तो भर्ती होनी, उतने पद तो खाली रहेंगे नहीं, सभी पर भर्ती होगी। लेकिन बाकी जो बचेंगे बाद में यही कहेंगे, हे प्रभु अगर यह भर्ती परीक्षा रद्द हो गया होता तो बहुत अच्छा था। बाद में कहोगे, अभी नहीं। तो आज लिख लो, काफ़ी इंक्रीज कटाप आपको मिलेगा। जिस तरह से आपने अभी UP SI का कटाप देखा था, उससे ज़्यादा इंक्रीज आपको कटाप देखने को मिलेगा। आप जो है भगवान से कहोगे या तो मैं पढ़ाई छोड़ दूं या आप इस परीक्षा को पुनः करवा दीजिए, अब आपको मौका नहीं मिलेगा। तो कटाप चौंकाने वाला होगा, नोट कर लेना, कटाप चौंकाने वाला होगा। अगली अपडेट है UPSSSC प्रारंभिक अर्हता परीक्षा को लेकर। UP ट्रिपल एस सी के द्वारा प्रारंभिक अर्हता परीक्षा का नोटिस कब तक जारी किया जाएगा, नोटिफिकेशन कब तक जारी किया जाएगा? तो मैं आपको बता दूं, नोटिफिकेशन पर लगभग 80 प्रतिशत काम हुआ था, बहुत पहले मेरे द्वारा जान, फिर बाद बीच में रोक लगा दिया गया था और अब जून में काम स्टार्ट हो जाएगा और जून में ही आपको नोटिस देखने को मिल जाएगा। जून में ही आपको नोटिस देखने को मिल जाएगा, जो मेरी जानकारी है। जून में, फिर मैं बता दूं, जून में आपको नोटिस देखने को मिल जाएगा और परीक्षा 18 सितंबर को होगी। हो सकता है कि अब की बार नोटिस में कई परिवर्तन देखने को मिले, पहले आपको सूचित कर दिया जाए कितने गुना कैंडिडेट बुलाए जाएंगे या क्या कट ऑफ होगा, पहले ही आपको बताने का प्रयास किया जाएगा, इसलिए आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। नोटिस कब आएगा तो मैं फिर बता दूं, नोटिफिकेशन आपको जून में देखने को मिलेगा और जून से ही आवेदन प्रक्रिया शुरू हो सकती है पंद्रह के बाद। संभावना यही है कि पंद्रह के बाद, वैसे पंद्रह के आसपास आवेदन प्रक्रिया शुरू हो सकती है। अगली अपडेट है, आज का मौसम कैसा रहेगा। आप लोग पूछते हैं कि मौसम सर कैसा रहेगा, बारिश होगी या नहीं होगी, मौसम की चाल क्या रहेगी, हवाएं चलेंगी या नहीं, क्योंकि 50 डिग्री तक तापमान रहता है, आपको मालूम होगा। तो अब जो आपके जहन में सवाल है उसी को मैं बता रहा हूँ। आज रात में हवाएं चलेंगी, हल्के फुल्की बारिश, हल्के फुल्के बादल छाए रहेंगे, कुछ जगहों पर बूंदी बादा हो सकता है और कुछ भी नहीं होगा। दिन में तपन ज़्यादा होगी। ग्रामीण क्षेत्र में रहते हो, अगर आपके गांव में लाइट सही से नहीं आती है, क्योंकि इस समय लाइट की स्थिति बहुत ही दयनीय है, लाइट बहुत कम आ रही है, जितना सरकार ने वादा किया था उससे विपरीत काम हो रहा है, यानी कि पाँच से सात घंटे लाइट आ रही गांव में। तो अगर रात्रि में लाइट कर जाता तो हवाएं चलेंगी और आपको सोने में दिक्कत नहीं होगी। अगर ग्रामीण क्षेत्र में तो बाहर आप सो सकते हैं मच्छरदानी लगा के। तो इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।